Hello everyone, Pinkakinu kitchen में स्वागत है आपका। आज मैं लेकर आई हूँ North Gujarat Special विंटर में बनने वाली बाजरे और मूली की ढोकली। ये बहुत ही यूनिक और एकदम डिफरेंट तरीका है। एक बार आप बनाओगे तो आप सच में इसके दीवाने हो जाओगे। तो जिसके लिए हमने पहले एक खरदस्ते में ढेर सारी मिर्च और ढेर सारे लहसुन को इस तरह से कूट लिया। फिर मैंने यहाँ पे 500 ग्राम बाजरा लिया था, जिसमें मैंने ये सारा जो मिर्च मसाला था वो डाल दिया। फिर हमें तेल ला डालना है दो चम्मच जितना। इसमें थोड़ी अजवाइन डाली, थोड़ा सा नमक डाला और थोड़े से तिल डाले। इन सबको अच्छे से मिक्स किया। फिर नॉर्मल पानी से ही हमें लोट को अच्छे से मिक्स करके गूंदना है। अब हमें इसके छोटे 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 इस तरह से लुए बनाने हैं। हाथों से प्रेस कर कर ही हमें इसको स्टीमर में रखना है। स्टीमर को मैंने पाँच मिनट पहले स्टीम करने रख दिया था और अब सारी जो ढोकली मैं बना रही हूँ हाथों से प्रेस करते करते उसको मैं इसमें स्टीम करूँगी दस मिनट के लिए, ताकि जो हमारी बाजरा की जो ये ढोकली है छोटी छोटी वो अच्छे से बॉयल हो जाए। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं और अच्छे से स्टीम हो जाए। मीडियम टू लो फ्लेम में ही हमें इसे स्टीम करना है, ज़्यादा हमें तेज़ आंच में नहीं इसको स्टीम करना है। तो बस इस तरह से हमने स्टीम कर दिया है, देख लीजिए। और आपको पहले चेक करना है फॉर्क की मदद से तोड़ कर के अंदर से ये मिलेट्स कच्चा तो नहीं रहा ना। तो बाजरा बिल्कुल पक चुका है और हमारी बाजरे की ढोकली भी रेडी है। तो अब इसे हम साइड पर निकाल देंगे और थोड़ा ठंडा करने रख देंगे। ये देखिए एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपकी क्योंकि हमने ऑयल लगाया था। तो पहले हमें ठंडा करना है तो साइड में मैंने रख दिया। अब एक बड़े से बर्तन में या कढ़ाई में आपको लेना है चार चम्मच जितना तेल और इसमें फिर से हम डालेंगे लहसुन और मिर्च का पेस्ट। देखिए तीखा आप जितना खाते हो उसके हिसाब से आपको डालना है। हमने तीखी मिर्च का उपयोग किया है। आधी चम्मच जितना मैंने इसमें राई डाला है। अब दो मिनट इसे अच्छे से भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे दो चम्मच जितना हल्दी पाउडर और एक चम्मच जितना मैंने रेड चिली पाउडर डाला है और एक चम्मच जितना मैंने धनिया पाउडर डाला है। अब सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर अब इसमें डालेंगे हमारी मूली की भाजी। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम जितनी मूली की भाजी ली थी और 100 ग्राम जितना धनिया पत्ता लिया था। सबको बारीक काट कर अच्छे से पानी से धोकर इसमें डालना है। इसीलिए बड़े बर्तन में बनाना है। पहले थोड़ा थोड़ा डालकर हम इसे मिक्स करेंगे, फिर सारी भाजी इसमें मिक्स कर देंगे। एक बार पक जाए फिर ये अपने आप इसमें गल जाएगी। तो बस अब इसमें हमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। धीरे धीरे करके इसे मिक्स करना है, ऊपर नीचे कर कर। गैस का फ्लेम एकदम लो टू मीडियम ही रखना है, फास्ट गैस में ये सब नहीं करना है। तो बस अच्छे से भाजी थोड़ी मिक्स हो जाए, फिर हम इसमें मसाला करेंगे। नमक हमने स्वाद अनुसार डालना है, फिर हमें डालनी है लाल मिर्च और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें डाल सकते हो। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। मिर्च तो हमने पहले से डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे जो पहले से बॉईल किए हुए और ठंडे हो चुके हुए ढोकली को। बाजरे की ढोकली को इस तरह से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ढकना नहीं है हमें इस स्टेज पर, बस ऐसे ही मिक्स करना है। और जो मूली, हमने पहले मूली की भाजी को यूज़ किया था, अब मूली को इस तरह से स्क्वायर शेप में छोटे छोटे पीसेस में काट कर उसको भी इसमें डालना है। मैंने यहाँ पे फ्रेश मूली का उपयोग किया है जो विंटर में आसानी से मिल जाती है। तो बस रेडी है, दो मिनट इसे ढक लेंगे सिर्फ एकदम लो फ्लेम में और बहुत ही हेल्दी और यूनिक तरीके से हमारी जो ढोकली है वो रेडी है। आप इसे ऐसे ही खा सकते हो या फिर आप सब्जी की तरह भी रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हो। तो रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। Like, share and subscribe for more. Thank you.